Introducing Titan Pay, India's first payment-enabled watch.
सत श्री अकाल दोस्तों, tricking चैनल में आपका स्वागत है। सीखने की कोई उम्र नहीं होती। मेरा नाम सनी गांधी है। दोस्तों, इंडिया की पहली पेमेंट वॉच लॉन्च हो गई है, जिसको SBI ने लॉन्च किया है और उसका नाम रखा गया है titan pay. और इसकी क्या खासियत है, इसको कैसे लिंक करना है, कैसे इसको इनेबल डिसेबल करना है, अगर ये वॉच चोरी हो गई या घूम गई तो क्या करना है, बहुत सारी इंफॉर्मेशन, कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मैं दूंगा। बस वीडियो को प्लीज़ स्किप मत कीजिएगा। पार्ट वन वीडियो को दोस्तों आप लोगों ने बहुत प्यार दिया था, उसके लिए थैंक यू। जिन लोगों को नहीं मालूम मैं बता दूं, ये पार्ट टू वीडियो है और जो पार्ट वन में मैं इंफॉर्मेशन दे चुका हूं यहाँ बिल्कुल भी दोहराऊंगा नहीं। अगर आप घड़ी को परचेज करना चाहते हैं, वो भी अप टू डिस्काउंट दो हज़ार रुपये तक, तो कैसे परचेज करना है और बहुत सारी इंफॉर्मेशन आपको पार्ट वन वीडियो में मिल जाएगी। अगर आप देखें नहीं तो उसकी जो लिंक है वीडियो की वो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी और ऊपर आपको आई बटन में भी मिल जाएगी। तो सबसे पहले हम लोग घड़ी को लिंक करेंगे, उसके लिए योनो ऐप को ओपन करेंगे। देखिए ये रहा योनो ऐप का होम पेज। अब आपको यहाँ पर क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन है। पहला, आप ऊपर में जो अकाउंट लिखा हुआ दिख रहा है उसको क्लिक करें, या नीचे में आएंगे और यहाँ पर क्विक लिंक में देखेंगे yono wearable चौथे नंबर में लिखा हुआ दिखेगा, आप उसको क्लिक करके डायरेक्ट जा सकते हैं। आप दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे में लिंक न्यू wearable लिखा हुआ दिख रहा होगा, आपको उसको क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पे डिटेल में लिखा हुआ है एंटर यूनिक रेफरेंस नंबर। अब ये क्या होता है मैं बता दूं, और ये आपको कहाँ पर मिलेगा। इसका मतलब होता है यूनिक रेफरेंस नंबर को शॉर्ट में अपन यू आर एन बोलते हैं, यानी अद्वितीय, अनोखा, एकमात्र रेफरेंस नंबर जो आपके पास है और किसी दूसरे व्यक्ति के पास नहीं। जैसे आपका आधार कार्ड या कोई भी आईडी प्रूफ रहती है ना, जो सिर्फ आपके पास रहता है और दूसरे व्यक्ति को नहीं मिल सकता, सेम वैसे ही आपको यहाँ पे एक नंबर मिलेगा। और ये आपको कहाँ मिलेगा अनोखा नंबर, आपकी घड़ी के बॉक्स में मिलेगा। उस नंबर को आपको ऊपर में यहाँ पर लिखना है और नीचे में देखेंगे फिर एक बार आपको वही नंबर यूआरएन नंबर को दोबारा लिखना है। अब और उसके नीचे पूछ रहा है आपसे नाम, तो यहाँ पर आप कोई भी आप नाम लिख सकते हैं। जैसे अपन ब्लूटूथ या वाईफाई में अपना नाम लिखते हैं ना, तो आप कोई भी नाम, जैसे मेरा नाम सनी है तो मैं सनी वॉच लिख लेता हूँ। उसके बाद आप जो अकाउंट चूज करना चाहते हैं वो सेलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद आपको लिंक न्यू wearable को क्लिक करना है। अब आपके मोबाइल में एक ओटीपी आएगा, ओटीपी को डालकर सबमिट कर देंगे, आपका ये डिवाइस सक्सेसफुली लिंक हो गया है। एक चीज़ यहाँ पर क्लियर कर दूं, आप जिस अकाउंट से इसको लिंक कर देंगे फिर दोबारा ये डी लिंक नहीं होगा। इससे संबंधित ज़्यादा जानकारी आपको मैं पार्ट वन वीडियो में बता चुका हूं। अगर आपको लग रहा है मुझे अभी घड़ी का यूज़ नहीं करना है, या अगर मैं बाहर पहन के गया कहीं अनऑथोराइज्ड ट्रांजैक्शन ना हो जाए या फ्रॉड ना हो जाए तो मैं कैसे बचूं, तो देखिए दोस्तों उसके लिए भी एक उपाय है। आप इसको लॉक करके रख सकते हैं, डिसेबल करके रख सकते हैं टेम्पररी।
तो उसके लिए देखिए आपको क्या करना है, अभी गो टू माई wearable में जाना है, आपका लिंक हो चुका है डिवाइस, बार बार आपको ये लिंक नहीं करना है, एक ही बार बस होगा ये लिंक। अब उसके बाद देखेंगे दोस्तों आपको यहाँ पर आपका एक कार्ड नंबर मिल जाएगा। ये कार्ड नंबर आपको दिख रहा होगा। जब आपको अब ट्रांजेक्शन नहीं करना है तो आप क्या कर सकते हैं, इस कार्ड को ना आप डिसेबल करके रख सकते हैं और जब आपको ट्रांजेक्शन करना हो इसको वापस जब ज़रूरत हो इनेबल कर लेंगे। और जब डिसेबल रहेगा तो आप जो भी ट्रांजेक्शन करेंगे सारे ट्रांजेक्शन डिक्लाइन होंगे, यानी आपके अकाउंट से कोई भी पैसा नहीं निकलेगा। और भगवान ना करे अगर घड़ी बाय the way चोरी हो जाती है या गुम जाती है तब क्या करना है दोस्तों, देखो तब आप एक एफआईआर कर सकते हैं और उम्मीद इसकी बहुत कम है कि अब आपको घड़ी मिल सकती है, क्योंकि आपको भी पता है चोरी हो जाए और चोरी होने के बाद चीज़ वापस मिलना संभव बहुत कम है, बहुत कम चांस होता है वो वापस मिल सके। अब आपको लग रहा है कि चोरी हो गई तो सबसे पहले तो आप इसको डिसेबल कर लेंगे, या गुम गई है आपको नहीं मिल रही है और आपको लग रहा है अब मेरी ये वापस नहीं मिल सकती, अब कोई चांस नहीं, पूरी आप होप खो दिए, तो इस स्थिति में क्या कर सकते हैं दोस्तों, आप इसको ना हमेशा परमानेंट ब्लॉक कर सकते हैं। तो आप क्या करेंगे, कार्ड में आप जाएंगे, ऊपर हॉरिजॉन्टल तीन डॉट दिख रही होगी राइट साइड में, आप उसको क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखिए आपको एक ऑप्शन दिखेगा परमानेंट ब्लॉक लिखा हुआ दिख रहा है, इसको आप क्लिक करेंगे और यहाँ से इसको आप ब्लॉक कर देंगे परमानेंट। लेकिन मैं यहाँ पे बता दूं दोस्तों, एक बार अगर आप इसको ब्लॉक कर दिए फिर दोबारा कभी भी ये अनब्लॉक नहीं हो सकती। आपकी घड़ी सिर्फ टाइम देखने के काम आएगी। अगर वापस मिल जाती है तो फिर घड़ी सिर्फ टाइम देखने के ही काम आएगी और कोई इसका दूसरा यूज़ नहीं होगा। तो इसलिए इसको आप जब भी यूज़ करेंगे तो सोच समझ के ही करेंगे। दोस्तों वीडियो कैसा लगा या आप कुछ पूछना चाहते हो तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और इस घड़ी से संबंधित अगर आप कुछ बात करना चाहते हो टाइटन वालों से तो उनका नंबर है one eight double zero two double six zero one two three. और अगर SBI से बात करना चाहते हो तो उनका नंबर है one eight double zero four times one zero one. और दोस्तों वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल में पहली बार आए होंगे तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you friend.